तो दोस्तों एक बाद फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल येड़ा प्लोट्स रिसेल में और आज हम आपको 사ien उजड़ा रहे हैं के सेक्टर मूफ स्अक्टर चैनल में के पाताफ प्लोटि दो दोस्तों कि एक sä framework स्वागत है और एक ब्लॉक में आपको छार हैं तो अब हम चल रहे हैं इन पॉकेट्स के डिवाइडिंग रोड 18 मिंटर रोड पे और साथ में आप देख रहे हैं काफी बड़ी ग्रीन बेल्ट तो दोस्तों अब हम पहुंच चुके हैं सेक्टर में फर्स्ट के पॉकेटे में यह आप देख रहे हैं सतर स्कॉर मिटर वाले विला का ग्रीन बेल्ट फेचिंग लाइन अब हम चलते हैं पॉकेट के अंदर और आप से शेर करेंगे हम इसके बारे में डेर सारी इन फॉर्मिशन इनकी कनेक्टिविटी इनके प्राइस के बारे में यह आप देख रहे हैं सेवंटी स्कॉर मिटर वाला विला जो की है ग तो दोस्तों बात करें सेक्टर मिउफर्ष्ट की कनेक्टिविटी की तो यह पड़ता है आपका परीचोक से लगबग साथ किलोमेटर की डिस्टेंस पे और यहां का नजदिक की मेट्रो इस्टेशन पड़ता है लगबग चार किलोमेटर की डिस्टेंस पे जो की कि इसक्रेवी विला के अंदर हम साइट विजिट करते हुए तो दोस्तों में फस्ट के अंदर साइट विजिट करते हुए हम अब बात करें इस विला के प्राइस की तो यह आपका इस्टाइटिंग प्राइस जो है वह है थर्टी सेवन लेक से स्टाइटिंग प्राइस है और यह 45 लेक तक आपको जाते हैं डिपेंड करता है लॉकेशन पर दोस्तों ग्रेटर नोडा के सबसे आखरी सेक्टर्स में से आते हुए अभी आपको यहां पे पुब्लिक ट्रांसपर की कमी मिलेगी केवल आटो ही आपके पास एक उप्सन है या फिर आपको अपना वीहिकल से आने जाने की वेवस्ता करनी होगी रिहाइस देखे तो इसमें लगबग 70% लोग इन विलाज में रह रहे हैं और सेक्टर म्यूफस्ट में आपको दूसरे साइजे में मिलेंगे चोटे जो की 90 स्क्वार मीटर और 120 स्क्वार मीटर के है तो सेक्टर म्यूफस्ट के विलोग के एका हम साइट विजिट कर रहे ह इस समय 70 स्क्वार मीटर वाला विला जो की सबसे छोटा विला है साइज में और सबसे सस्ता विला है ग्रेट नड़ा अथार्टीगा यहां पर भी आपको डवलफ पार्क मिलेंगे पानी गैस और इलेक्टिरिसिटी सबी चीज की अच्छी व्यवस्ता है यह जो आप लाइन देख रहे हैं यह है पार्क फेसिंग विला इनके सामने आप देखेंगे यह आप देख रहे हैं सेक्टर मियूफस्ट का पार्क जो की काफी डवलफ पार्क है और काफी बड़े एरिया है और यह बिल्कुल सेक्टर जो है आपका इंडस्ट्रियल सेक्टर से लगा हुआ है ग्रेटन ऑट थार्टी का जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो इनसे बिल्कुल लगे हुए हैं तो इसमें आपको रेंटल इनकम भी थोड़ी अच्छी मिल जाएगी यह पार्क फेसिंग दोस्तों अब हम हैं मियूफरस्ट के बिलोग के बिलोग एक पार्क के अंदर आप देखेंगे काफी डवलप पार्क है और काफी सुंदर ये पार्क बना हुआ है काफी अच्छे से साफ सफाई डवलोपमेंट क्या हुआ है और इसके फेसिंग में कुछ पढ़ने वाले विल लोर के बने हुए मकान दीखाई देंगे दोस्तों कनेक्टिविटी वाइज जो यहां का सबसे पास का ग्रेटर नौडा बश्ट डीपो है लगबग तीन किलोमेटर के हुए कासन बश्ट डीपो तो म्यूफर्ष्ट के बिलोग के हम साइट विजिट करते हुए दोस्तों यह आपके रहने के और रेंटल दोनों तरही से अच्छा उप्शन है और ग्रेटर नौडा का सबसे छोटा इंडिपेंडेंट हाउस और विला होने के कारण इसकी डिमांड भी काफी जादा है सामने मिलते हैं स्टेयर्ज कि यह आप देख रहे हैं और इसके अंदर से यह आपका ड्रईंग रोम मैं और ड्रॉइंग रोम से आप जैसे अंट्र करेंगे यह आपका किचन कि के यह आपका टोilect और ये मिलता है आपको बैटरूम ये वन बैटरूम सेट विला है आपका ये बैक साइड ओपन स्पेस जो कि अथोर्टी को छोड़ा सभी प्लोट्स या इंडिपेंडेंट विला में आपको खाले मिलेगा पीछे तो एक बैटरूम का बहुत अच्छा मैप है एक छोटी फैम की जो टाइमेंशन है वो है 7 मिर इसका आपको फिरेंट मिलता है और 10 मिटर इसकी गहराई मिलती है आपको तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारी चैनल को सब्स्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें और जुड़े रहिए हमारे साथ यमना 30 और ग्रेटन और 30 के लेटेस्ट डवलोपमेंट और साइट विजिट्स के लिए और लेटेस्ट इन्फोर लाइक कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक करें चैनल सब्स्राइब करें थैंक्यू वेरी मॉर्च